अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और प्लेलिस्ट चेक कर लिजे वहाँ आपको आपको आपकी पसंद की वीडियो मिल जाएगी आज का मेरा टोपिक है इंक्लूजन कंपाउंड जो की BSC और MSC दोनों के लिए काफी साधा इंपोर्टेंट करें लॉंग में आपका नहीं आता है बट शॉर्ट में जरूर आता है और इंपोर्टेंट भी है इपन आपसे वेरी शॉर्ट में पूछा जा सकता है और अगर आप किसी भी टेस्ट में जाते हो कोई आप कहते हो कि आप BSC करो तो इंक्लूजन कंपाउंड ऐसा टॉपिक आपसे कोई भी पूछ लेता है तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं इसके बारे में पढ़ना इंक्लूजन कंपाउंड एक कंपाउंड होता है जिसमें एक केमिकल कंपाउंड होस्ट होता है और एक होता है गेस्ट जो इसमें केविटी आके यानि कि वो फिक्स होती है ऑखे काम्स इसका सेंड्विच उसमें जोती है नोट करिफेंड्स एंड च्राउंड होते है और स्टेंट्स होता है वह इंक्लूसन कंपाउंड नहीं बनाए क्योंकि उनका जो बॉंट होतायए वो wonder wall bonding से ज़्यादा होता है जिसकी वज़े से वो inclusion compound नहीं बना पाते if a guest is enclosed on all sides so that it is trapped then this is known as clitherate not an inclusion compound यानि कि जो guest compound है वो बंद होता है यानि कि enclosed होता है और trapped यानि कि पकड़ा हुआ होता है तो उसे हम inclusion compound नहीं कहेंगे उसे हम clitherate कहेंगे तो आप से very short में पूछा भी जा सकता है clitherate क्या होता है तो वहाँ आपको यह explain करना है कि clitherate यह होता है तो यहाँ तक आगे आप चलते हैं अब पढ़ते हैं types of inclusion compound फर्स टाइप इस लॉक और clitherate जिसे हम बोलते हैं second है channel यह नाम है inclusion compound के दो types के होते हैं clitherate यह आप लॉक उसे बोल सकते हो second होता है channel आप पढ़ लेते हैं इनके बारे में थोड़ा सा देकि very short का question है तो very short में आएगा और comment करने से पहले old videos चेक कर लें बहुत सारे लोग उन videos उन comments के लिए कहते हैं जिन पर मैं already video बना चुकी हूँ तो please old videos जरूर चेक कर लीजेगा मेरी video daily आती है अप किस topic पर आती है वो आप देखिए आपको वो topic चाहिए या नहीं चाहिए मैं आपको सारी study बहुत easily करा रही हूँ notes provide करा रही हूँ first से लेके end semester तक चाहिए वो BSE हो या MSC अब पढ़ लेते हैं clitherates इसमें क्या होता है water molecule cavity बनाते हैं guest molecule के साथ guest molecule क्या होता है guest यानि कि guest जो है वो अपने guest molecule के रूप में लिया है क्योंकि आपको एक लेना था cavity और एक guest तभी तो इसे host guest कहते है question पूचा जा सकता है host guest theory क्यों कहते है inclusion compound को ठीक है then अप पढ़ेंगे channel compound the space in the channel compounds are in a shape of long tunnels और channels यानि कि blumby channels होते इसमें example है urea complex या biphenyl most of this urea guest to urea complex are an alkene and they are straight chain derivative तो देखिए गर आप MSC कर रहे हो English में कर रहे हो तो आपको इतना समझ आना चाहिए मेरे notes की language काफी ज़्यादा simple होती है साथ ही साथ कुछ लोग मुझसे कहते हैं कि इनमें mistakes है be true आप कितने से बड़े से बड़े writer की book पढ़ लीजिए English में अगर आप MSC जैसी चीज़े कर रहे हो या MCA कर रहे हो या MTAG कर रहे हो grammar काफी कम तक यूज होती है और आप English में MSC कर रहे है और आपकी grammar जो है वहाँ थोड़ी सी mistake है ना like थोड़ी सी यह नहीं कहरी हूँ बहुत ज़ादा अगर like आपने 100 sentence लिखे है और उनमें से एक sentence में mistake है तो आपके marks बिलकूर नहीं करेंगे आपसे कोई कुछ नहीं कहेगा कि आपने mistake भी की है so tension video रहके पढ़ाई करिए सिर्फ आपका topic किलियर होना चाहिए आपका concept किलियर होना चाहिए आप जो लिख रहे हो अपने exam में उस पे आपकी पकड होनी चाहिए टीचर को लगना चाहिए कि इसने पढ़ा है बस knowledge लेनी है आप सीधी सी बात है आप पढ़ रहे हो तो आपको knowledge मिलेगी अगर like मैं भी हूँ इस कॉपी में से बिना देखे आपको explain करूँगी तो grammar कौन देखता है कोई भी नहीं देखता 19-20 grammar में mistake बिल्कुल हो सकती है हाँ ये नहीं कह रही है अपने आप से mistake करिए बट अगर थोड़ी सी mistake हो रही है तो उससे डरिये मत अच्छे से अपनी पढ़ाई पर focus करिए especially chemistry से की है chemistry का tips आपको दे सकती हूँ Hindi medium से पढ़के MSC की थी first semester में जब कही थी English में तो problem हुई थी और मेरे teachers ने PhD scholar थे सीधे सीधे कहा था कि grammar कोई इतनी value नहीं करती है आपके knowledge होनी चाहिए अगर आप में knowledge है तो आपकी grammar को कोई भी नहीं देखेगा so okay I hope कुछ लोग जिने थोड़ी बहुत problem हो रही थी तो please easily tension मत लेजिए notes लेजिए जहां आपको गलती लग रहे है उसे थोड़ा सा correct कर लीजिए मैं नहीं कह रही हूँ मेरे notes पूरी तरह से अच्छे हैं so thank you for watching my video and be confident